वैसे तो टिंडे की सब्जी बहुत से लोगों को नहीं पसंद होती है, लेकिन एक बार आप इस तरीके से टिंडे की सब्जी बनाकर देखिएगा, उंगलियां चाटते रह जाएंगे, इतनी टेस्टी सब्जी है। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Shyam Rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। टिंडे की ये लाजवाब सी सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ 300 ग्राम टिंडे को अच्छे से धोकर सुखा लिया है। जब भी आप टिंडे सेलेक्ट करें तो उन पर हल्के हल्के रोए होने चाहिए, वो टिंडे बेस्ट होते हैं। इन टिंडों को हम पिलर से नहीं छीलेंगे, इस तरह से चाकू से हल्का हल्का छील लीजिए और छील लेने के बाद इन्हें पानी से अच्छे से धो लीजिएगा। अब हम इन पर दो कट लगाएंगे, नीचे से ये जुड़े हुए होने चाहिए। ये देखिए, इस तरह से हमें सारे टिंडे काट लेने हैं। अब हम टिंडों के लिए थोड़ा सा मसाला तैयार करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर या रेगुलर वाली लाल मिर्च भी ले सकते हो, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर, आधा चम्मच आमचूर पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच गरम मसाला और स्वाद के अनुसार नमक ले लेंगे। अब बीच में थोड़ी सी जगह बना लेंगे और इसमें एक छोटा चम्मच तेल डालेंगे और अब हाथों की सहायता से सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। मसाले को टेस्ट करके देख लीजिए, कोई मसाला कम लगे तो और डाल दीजिएगा। अब हम ये मसाला टिंडे में भर देते हैं। एकदम थोड़ा-थोड़ा मसाला भरना है क्योंकि हम टिंडे को फ्राई करेंगे। यदि आप बिना मसाला डाले फ्राई करते हैं तो टिंडे की सब्जी एकदम फीकी फीकी बनेगी। थोड़ा-थोड़ा मसाला डालकर फ्राई करेंगे तो बहुत ही टेस्टी और चटपटी सब्जी बनेगी। और ये लीजिए, सारे टिंडे हमने भर कर तैयार कर लिए हैं। अब हम एक पैन में दो चम्मच तेल डालेंगे, अच्छे से फैला लेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम पर रखेंगे और सारे टिंडे पैन में डाल दीजिए। अच्छे से इनको मिक्स कर लीजिए और अब हम गैस की फ्लेम को लो पर कर देंगे और इसे ढक कर 80% तक सॉफ्ट होने तक पकाना है। बीच-बीच में दो मिनट के बाद आप इसे चला दीजिएगा। तो टिंडे को पकाते हुए दो मिनट हो गए हैं और देखिए, आप बीच-बीच में इसमें पानी का छींटा देते रहिए ताकि मसाले जले नहीं और जो पानी है उससे स्टीम बनेगी और टिंडे एकदम बढ़िया से सॉफ्ट हो जाएंगे। तो बस इस तरह से पानी का छींटा देकर आप इसे ढक दीजिए। इसी तरह से बीच में चेक करते हुए पका लीजिए। टिंडे को पकाते हुए मुझे करीबन चौदह से पंद्रह मिनट हो गए हैं। मैंने इसे धीमी आंच पर पकाया है और ये अस्सी परसेंट तक सॉफ्ट हो चुके हैं। तो बस इस वक्त हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। मैं आपको टूथपिक से दिखा देती हूँ, ये देखिए। तो टिंडे को अब हम बाकी ग्रेवी में पकाएंगे, तो इसे साइड में रखते हैं। ग्रेवी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज के टमाटर, एक इंच अदरक का टुकड़ा, एक हरी मिर्च और चार लहसुन की कली ली है। इन्हें मिक्सर में चलाकर पीस लिया है और इनका पेस्ट बना लिया है। तो अब हम फाइनल सब्जी बनाते हैं। तो इसके लिए कढ़ाई में मैंने दो बड़े चम्मच तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। तेल के गर्म हो जाने पर इसमें डाल दीजिए एक छोटा चम्मच ज़ीरा।
अब हमने यहाँ पर दो मीडियम साइज के प्याज को बारीक काट कर लिया है। प्याज को हमें मीडियम फ्लेम पर एकदम बढ़िया से सॉफ्ट होने तक भून लेना है। प्याज हमारे सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पर कर देंगे और इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच के करीब हल्दी पाउडर। साथ ही एक चम्मच मैं यहाँ कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ एकदम बढ़िया से कलर के लिए। दोनों मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस वक्त मसाले डालने से सब्जी में कलर बहुत अच्छा आएगा। मसाले को बस मैंने मिक्स किया है। अब हम इसमें ये टमाटर वाला पेस्ट डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। साथ ही मैंने दो चम्मच पानी भी डाल दिया है। इसे मिक्स करने के बाद हम बाकी के सारे मसाले भी डाल देते हैं। मैंने यहाँ पर एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर लिया है, आधा छोटा चम्मच ज़ीरा पाउडर और एक छोटा चम्मच दरदरी पीसी हुई सौंफ। सौंफ टिंडे की सब्जी में बहुत अच्छा फ्लेवर देती है, आप इसे बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। और स्वाद के अनुसार नमक डाल दीजिएगा। हमने टिंडों को भरते टाइम भी नमक डाला था, इसके लिए नमक ध्यान से डालिएगा। मसालों को मिक्स कीजिए, गैस की फ्लेम को लो पर रखिए और इस मसाले को अच्छे से हमें धीमी आंच पर पकाना है। बीच-बीच में हमें इसे चलाते रहना है। इस मसाले को हम तब तक पकाएंगे जब तक कि टमाटर का पानी पूरी तरह से नहीं सूख जाता है और जो ये मसाला है वो पैन छोड़ने ना लग जाए। मसाला हमारा अच्छे से भुन गया है और मसालों के किनारों से तेल अलग हो रहा है। आप चाहें तो इसे कम समय में पकाना चाहें तो गैस की फ्लेम को हाई पर रखकर कंटिन्यू चलाते हुए भी पका सकते हैं। मसाला पक जाने के बाद हम इसमें डालेंगे तीन बड़े चम्मच दूध की मलाई। दूध को गर्म करने के बाद उस पर जो लेयर आ जाती है वही हम इसमें डाल रहे हैं। आप चाहें तो फ्रेश क्रीम का इस्तेमाल भी कर सकते हो। ये देखिए मलाई अच्छे से मिक्स हो गई है। इसे भी दो तीन मिनट के लिए अच्छे से पका लीजिए। और ये लीजिए मलाई को भी मैंने दो तीन मिनट पकाया, एकदम दानेदार सी बढ़िया ग्रेवी बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसमें एक चम्मच भुनी हुई कसूरी मेथी डालेंगे। इस तरह से हाथों से क्रश करके डालिएगा। एक चौथाई छोटा चम्मच गरम मसाला डाल दिया है। दोनों मसालों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और अब हम इसमें गरम पानी डाल देंगे। तो मैं यहाँ करीबन एक कप गरम पानी डाल रही हूँ। आप अपनी पसंद के अनुसार इसमें पानी कम ज़्यादा रख सकते हो। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। गरम पानी डाला है, तुरंत ही उबाल आ जाएगा। अब हम इसमें ये फ्राई किए हुए सारे टिंडे डाल देंगे। इन्हें अच्छे से मिक्स कर दीजिए और बस अब हम इन्हें ढक कर टिंडे के सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। आप समय बचाने के लिए एक साइड में टिंडे फ्राई कर लीजिए और एक साइड में ग्रेवी तैयार कर लीजिए, तो आपकी ये सब्जी फटाफट बन जाएगी। टिंडे को ढकने के बाद मैंने सात आठ मिनट के लिए धीमी आंच पर पकाया है और ये देखिए हमारी बहुत ही टेस्टी शाही टिंडे की सब्जी तैयार है। हरा धनिया डालिए, अच्छे से मिक्स कर लीजिए। आप टिंडे को चेक कर लीजिए, यदि नहीं पके हुए हों तो और तीन चार मिनट के लिए पका लीजिएगा। तो मैं इसे चेक कर लेती हूँ और ये हमारी टिंडे की सब्जी एकदम बराबर से सॉफ्ट हो चुकी है। आप इसे पूरी पराठा के साथ सर्व कीजिए या दाल चावल के साथ, ये बहुत ही गजब की लगती है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।